चोडों से मोबाइल मांगना एक दमपती को पड़ा महंगा चोडों ने चाकू मार कर किया घायर मोबाइल चोडी करने वाले लोगों का बिरोत करना एक दमपती को महंगा पड़ गया मोबाइल चोडी करने वाले लोगों ने दमपती के साथ मार पिट करने लगे इस दोरान एक यूवक ने चाकू निकाल कर हमला कर दिया जिसमें पुरूस गंभी रूप से घायल हो गया वही महिला को कई जगा चोड लगी है घटना नगर थनाचेतर के नया टोला देहरिया का है फिलाल चाकू लगने से घायल हुए इबैक्ति को इलाज के लिए सदर अस्पताल में एडमिट कराया गया है घटना के बाड़े में घायर मनुश चोडरी की पटनी जितनी देवी ने बताये की बीती रात उनके देवर सिनुश चोडरी का मोबाइल फोन महले में चार यूवक चोड़ी कर भाग रहे थे जिसे महला ने देख लिया हाला कि उस से में वो चारो यूवक नहीं पकड़ाये हैं रविवार की सुभर नौ बजे मनुश चोडरी अपनी पतनी के साथ उन चारो यूवक के पास पहुंचे और अपना फोन मांगने लगे जिसे ले कर चारो यूवक दमपती के साथ बिवाद करना सुरू कर दिया बिवाद काफी बढ़के और मारपीट का रूप ले लिया इसी दोरान एक यूवक ने चाकू निकाल कर मनुश चोडरी के पेट पर चाकू मार दी बीज बचाव करने पहुंची उनकी पत्नी जितनी देवी को भी उन लोगों ने मार कर घायल कर दिया घायल दमपती अपना इलाज करवाने सदरस्पताल पहुंचे वही इस घटना की सूचना नगर्थाना पुलीस को दे दी गई है हुआ है